हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं हूं संध्या और आप सभी का स्वागत है SandhyaandRasoi में। ठंडी का मौसम है और इस समय मक्की के पराठे बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो हम कुछ इस तरह से बनाएंगे मक्की के पराठे। उसके लिए हमने लिया है एक कप मक्की का आटा और साथ ही में हमने ले लिया है एक कप पानी, जिसको हमने बॉईल करने के लिए रख दिया है। और उसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, मिर्ची, अदरक, धनिया को पीस के क्रश करके हमने इस तरह से पानी में डाल दिया है। पानी अच्छी तरह से बॉईल हो गया है और यहाँ कर लेते हैं हम चटनी की तैयारी। इसके लिए हम बनाएंगे आंवले की चटनी, बहुत ही टेस्टी लगती है मक्के के पराठे के साथ। तो हमने लिया आंवला, हरी मिर्ची, अदरक, धनिया, जीरा, नमक और इनको पीस लिया। यहाँ पर हमारा पानी बॉईल हो गया है और इसमें हमने डाल दिया है एक कप मक्की का आटा छान करके और इस तरह से मिक्स कर लिया है और इसे हम ढक करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और चटनी हमारी तैयार हो गई है यहाँ पर। और ये आटा इस तरह से पक गया है, गर्म पानी में डाला था हमने, तो हमने लोई बनाकर कुछ इस तरह से हम बेल लेंगे इस पराठे को। आप चाहें तो इसको हाथ से भी बना सकते हैं। मैंने कुछ पराठे हाथ से और कुछ पराठे बेल कर बनाए हैं। तो इस पराठे में हम लगा देंगे सरसों का तेल, आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। और ये पराठा हमारा बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। और दूसरा पराठा हमने डाल दिया है और तीसरा पराठा हम हाथ से बना रहे हैं। हाथ से भी ये बहुत अच्छे से बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है हाथ का बनाया हुआ पराठा। इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपसे हाथ से बन जाए तो आप हाथ से बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। और ये हमारा क्रिस्पी और करारा पराठा बन कर के तैयार हो गया है। और हमने ये तीसरा पराठा भी हाथ से बनाया हुआ है और ये देखिए आप, इतना कुरकुरा और टेस्टी पराठा है, अच्छा।